Hey everyone, today's topic is theory of indicators. This is very important. तो Acid-Base इंडिकेटर जो अपना कलर चेंज करती है अकॉर्डिंग टू पीएच, अगर पीएच चेंज कर रहे हैं तो उसकी कलर चेंज होती है। तो कैसे चेंज होती है वो कलर, उसी को एक्सप्लेन करने के लिए दो थ्योरी दी गई है। पहला है Ostwald theory एंड दूसरा है Quinonoidtheory. तो चलिए देखते हैं पहला Ostwald theory. Phenolphthalein and methyl orange, H P H and M E O H दोनों Acid-Base इंडिकेटर है। क्यों? क्योंकि इसका यूज़ कर रहे हैं हम Acid-Base Titration में, इसलिए Ostwald theory में अभी हम किसी का भी यूज़ करके इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो चलिए एच पी एच यानी कि Phenophthalein का यूज़ करके इसे देखते हैं। तो यहाँ हम लोग Phenophthalein का यूज़ करेंगे और देखेंगे पीएच के अकॉर्डिंग ये अपना कलर कैसे चेंज करती है। एक बार हम लोग Phenophthalein को एसिड में डालेंगे और ऊपर ऊपर से बेस डालेंगे, और एक बार हम लोग बेस में Phenophthalein डालेंगे और ऊपर से एसिड डालेंगे। सबसे पहले हम लोग बीकर में एक एच सी एल लेते हैं, कोई एसिड, उसमें Phenophthalein डालते हैं और ऊपर से बेस डालेंगे। तो एच सी एल डिसोसिएट में होगी H plus C L minus और Phenophthalein भी डिसोसिएट होगी H plus P H minus. तो एच प्लस एच प्लस यहाँ पे कॉमन आयन होती है, तो इसलिए यहाँ Common ion effect की वजह से Phenophthalein जो होती है अनआयोनाइज्ड, अनआयोनाइज्ड फॉर्म में पाई जाती है और ये अनआयोनाइज्ड फॉर्म कलरलेस होता है, इसलिए एसिडिक मीडियम में यहाँ एच सी एल लिए थे तो एसिडिक मीडियम में Phenophthalein कलरलेस होती है। अब देखते हैं सेकेंड, सेकेंड में हम लोग क्या कर रहे हैं, बेस ले रहे हैं, यहाँ पे ऊपर से एच सी एल डालेंगे तो इसके अंदर Phenophthalein डालेंगे तो बेस डिसोसिएट, डिसोसिएट होगी N A plus O H minus, Phenophthalein भी डिसोसिएट होगी। तो यहाँ पे क्या होगा, अनआयोनाइज्ड फॉर्म में ये नहीं प्रेजेंट है, ये आयोनाइज्ड फॉर्म में प्रेजेंट है, इसलिए क्या होगा, यहाँ Common ion effect नहीं लगेगी क्योंकि यहाँ कोई भी कॉमन आयन है ही नहीं, इसलिए यहाँ पे आयोनाइज्ड फॉर्म जो होगी एच पी एच यानी Phenophthalein, ये पिंक कलर की होगी। सेकेंड थ्योरी है हमारी Quinonoidtheory. ये थ्योरी बेस्ड होती स्ट्रक्चर पे, और जो हमारी Ostwald theory थी वो थी ionisation पे बेस्ड, यानी कि Common ion effect पे बेस्ड थी वो, और ये है स्ट्रक्चर पे बेस्ड। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग Acid-Base indicators दो टॉटोमेरिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, जो क्या होता है, डिफरेंट स्ट्रक्चर होता है जिसके पास, और वो इक्विलिब्रियम में होता है। तो एक जो फॉर्म होगा वो बेंजीनॉइड फॉर्म होगा और दूसरा फॉर्म Quinonoid form होगा। ये जो दोनों फॉर्म होगी बेंजीनॉइड फॉर्म और Quinonoid form, दोनों का कलर डिफरेंट होगा और जो इनका कलर चेंज होगा वो इंटर कन्वर्जन होता है, यानी कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में वो कन्वर्ट होगा कलर में भी। और एक फॉर्म जो मेनली एग्जिस्ट करेगा एसिडिक मीडियम में और जो अदर फॉर्म होगी वो अल्कालिन मीडियम में होगी।
जैसे एग्जाम्पल में देखें Phenophthalein का, तो Phenophthalein का दो फॉर्म होगा, बेंजोइड फॉर्म और Quinonoid form. तो बेंजोइड फॉर्म एसिडिक मीडियम में कलरलेस होगी और Quinonoid form अल्कालिन मीडियम में पिंक कलर की होगी। और यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर है, Phenophthalein का बेंजोइड फॉर्म ऐसा होता है और Quinonoid form इसका Phenophthalein का उसका स्ट्रक्चर ये होता है और दोनों इंटर कन्वर्जन होती है।